हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का math and magic tips YouTube channel में। दोस्तों, अगर आप भी bihar board के 10वीं या 12वीं बोर्ड के स्टूडेंट हैं और आप भी 2019 का एग्ज़ाम पास किए हैं और आप भी इंटर पास किए हैं या मैट्रिक का एग्ज़ाम देकर पास किए हैं तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो में हम लेके आए हैं आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी। दोस्तों, छात्रवृत्ति का फॉर्म आ गया है। जो भी आपको स्कॉलरशिप मिलने वाले थे, बहुत सारे स्टूडेंट को मिलेंगे 15000, किसी को मिलेंगे 8000, किसी को मिलेंगे 10000। तो किन किन छात्रों को मिलेंगे और कैसे मिलेंगे वहीं इस वीडियो में बतलाने वाला हूं।
तो दोस्तों, सभी जानकारी को बहुत ही आसानी तरीके से और फार्म कैसे भरना है उस सभी जानकारी के लिए आपको एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किएंगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। नए होंगे चैनल पे तो चैनल को Subscribe कर लीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियो आपसे न छूटे। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं और एक बात आपको क्लियर कर ही देने वाला हूँ कि आपको किस डिवीजन पर मिलेंगे, किस जाति को मिलेंगे और कौन से क्लास के कब और किस तरीके से मिलेंगे आपको पुरस्कार राशि। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं इस नए फार्म की ओर और देखते हैं आपको फार्म कैसे फिलअप करना है।
तो जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जो दिया गया है मुख्यमंत्री प्रोत्साहन राशि योजना, यहाँ पे सत्र की जगह पे आपको लिखना है 2019, आप जो भी सत्र में पास किए थे यहाँ पे आपको स्कूल या कॉलेज नेम यहाँ पे आपको लिख देना है। उसके बाद में जो आपको लिखना है वह है आपका एससी कोड, उसके बाद में यानी आपका लिखना है स्कूल कोड, फिर लिया गया है मैट्रिक या इंटरमीडिएट, आप जिस जिस क्लास के स्टूडेंट हैं यहाँ पे आप लिख दीजिएगा। उसके बाद में लिखना है आपको रोल कोड, उसके बाद में है रोल नंबर, उसके बाद में डिवीज़न, आप कौन से डिवीज़न से पास किए थे, उसके बाद में स्टूडेंट का नाम लिखना होगा, उसके बाद में फादर्स नेम लिखना होगा, उसके बाद में दोस्तों मदर्स नेम लिखना होगा, उसके बाद में आपका फुल एड्रेस देना होगा, उसके बाद में आप जेंडर सेलेक्ट कर लीजिएगा, आप मेल फीमेल डाल लीजिएगा। उसके बाद में आपको आधार नंबर देना बिल्कुल ज़रूरी है, यहाँ पे आप एक मोबाइल नंबर भी दे दीजिएगा। उसके बाद में आप कास्ट यानी कैटेगरी का सिलेक्ट कर लीजिएगा कि आप कौन कास्ट कैटेगरी से आते हैं। फॉर एग्जांपल के लिए B C one, B C two, O B C, S C, S T जो भी होगे आप यहाँ पे डाल लीजिएगा। उसके बाद में दोस्तों डालना है वह है आपका बैंक का नाम। उसके बाद में बैंक का नाम डालने के बाद आपको सबसे अहम और ज़रूरी चीज़ है वह होगा आपको आईएफएससी कोड। उसके बाद में मैं आपसे बतला दूं कि बैंक का नाम डाल लीजिएगा, आईएफएससी कोड डाल लीजिएगा, अकाउंट नंबर डाल डाल लीजिएगा और अमाउंट डाल लीजिएगा कि आपको कितना लेना है। तो दोस्तों आपसे बता दें कि अगर आप 10वीं के स्टूडेंट होंगे तो अगर 10वीं के स्टूडेंट होंगे, अगर फर्स्ट डिवीज़न से पास किए होंगे तो आपको मिलेंगे 10,000, सेकेंड डिवीज़न से पास होंगे तो आपको मिलेंगे 8,000। तो आपको डिवीज़न के हिसाब से यहाँ पे अमाउंट सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पे एडमिट कार्ड आपको डॉक्यूमेंट में जमा करना है, आधार कार्ड डालना है, कास्ट सर्टिफिकेट डालना है यानी जाति प्रमाण पत्र, उसके बाद में रजिस्ट्रेशन डालना है, मार्कशीट डालना है, उसके बाद में बैंक पासबुक का फोटोकॉपी डालना है, उसके बाद में रेसिडेंटल सर्टिफिकेट डालना है और इनकम सर्टिफिकेट यानी आय प्रमाण प्रमाण पत्र भी डालना है।
दोस्तों आपसे बता दें कि इसके अलावा आपको दो तीन पासपोर्ट साइज फ़ोटो भी लगेंगे। तो क्या आपको यह फार्म अगर आप भर देते हैं तो क्या आपको दस हज़ार, पंद्रह हज़ार तथा आठ हज़ार रुपये मिल जाएंगे? अगर आप सोच रहे हैं कि मिल जाएंगे तो आपका सोचना बिल्कुल गलत है। जी हाँ, मैं बिल्कुल आपको सही बतला रहा हूँ। ज़रा इस फॉर्म को ध्यान से देखिए। यह फॉर्म कोई भी ऑफिशियल फॉर्म नहीं है दोस्तों, यह अपने से बनाया गया है। बहुत सारे यूट्यूबर पे बहुत सारे वीडियो हम भी देख रहे थे, तो मैंने सोचा कि क्यों नहीं सच्चाई को आपके सामने लाया जाए कि क्या आपको सच में यह फार्म भरने पर पैसा मिल जाएंगे। आप सोच भी रहे होंगे कि मान लेते ये फार्म भर देंगे तो आपको जमा कहाँ करना पड़ेगा, पैसा कैसे आएंगे। तो बहुत सारे यूट्यूबर, यूट्यूबर बता भी रहे थे कि इसको आप कल्याण विभाग में जाके जमा कर दीजिएगा। तो दोस्तों आपको ऐसा नहीं, तो आप क्या कीजिएगा कि इसको फार्म को फिलअप कर, करना ही है, लेकिन ये फार्म को नहीं करना है। आप जैसे ही अगर मैट्रिक स्टूडेंट है, जैसे ही रहे में आपका नाम लिखाएगा वैसे ही आपको ऑनलाइन इसका फार्म भरा जाएगा। तो वहाँ पे आपको बहुत सारे डॉक्यूमेंट भी लगेंगे, वहाँ पे आपको जो पुरस्कार मिलेंगे वहाँ पे आपको दे दिए जाएंगे। या आपको अगर आसपास में कल्याण ऑफिस है तो वहाँ पे भी जाके आप इसका फार्म को भर सकते हैं, लेकिन इस फार्म पे विश्वास न कीजिए क्योंकि ये ऑफलाइन वाला फार्म पे आपको पैसा नहीं मिलने वाला है। और दोस्तों यहीं से आपको बतला दूं कि किन लोगों को मिलेगा, क्या छात्र छात्राएँ सभी को मिलेंगे। तो मैं आपसे बता दूं कि मैट्रिक में छात्र छात्राएँ सभी कास्ट सभी वर्ग के लोगों को मिलेंगे, जो भी student first division second division से पास किए होंगे। वहीं पे इंटरमीडिएट की बात करें तो दोस्तों इंटरमीडिएट में जो भी छात्र छात्राएं फर्स्ट डिवीजन से पास किए हैं तो केवल छात्राएं को मिलेंगे दोस्तों पंद्रह हज़ार रुपये का पुरस्कार राशि, और छात्र को इंटरमीडिएट में पैसे नहीं दिए जाएंगे। तो दोस्तों ये थी आज की अपडेट। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आएगा। पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, और नए होंगे मेरे चैनल पे तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो आपसे न छूटे। दोस्तों हम जल्द मिलेंगे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए सभी को धन्यवाद।